आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक रहेगा हम उसमें सीखेंगे login form. तो आप एक चीज़ देख सकते हो, ये ब्यूटीफुल लॉगिन पेज। जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ यूज़र नेम पे, देन ये जो इसका प्लेस होल्डर है वो ऊपर की साइड आ जाता है, जो कि न्यूज़ लेटर कहलाता है login form में। आप यहाँ पर कुछ भी टाइप कर सकते हैं, बट इस चीज़ को अब फोकस रहेगा क्रिएट करने के लिए। साथ के साथ source code डिस्क्रिप्शन में है, जिसे मैंने अपने गिटहब से लिंक कर रखा है। आप प्लीज़ मुझे गिटहब पे फॉलो कर सकते हो, बिकॉज मैं ऐसी फालतू चीज़ें, इंस्टाग्राम जैसी चीज़ें नहीं चलाता।
समझ रहे हो? समझ रहे हो?
एंड इस वीडियो के नीचे जो आपको ऐसी ही वीडियो चाहिए, देन इस वीडियो के नीचे लाइक कलर का बटन आएगा, उसे दबाना। देन उसके बाद मेरा सब्सक्राइब बटन आ रहा होगा, उसे दबाना, बेल आइकन दबाना होगा। क्या फैमिली के मेंबर बन जाओगे,
चुप हो जा सातवीं फेल।
ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ मजे कर देंगे भाई वेब डेवलपमेंट करके। अब सीधा इसे कोड करते हैं। इस चीज़ को कोड करने के लिए सबसे पहले मैं अपने कोड एडिटर में आ चुका हूँ। यहाँ पर बेसिक सिंटैक्स लिखूंगा with the help of Emmet. And then title की बात करते हैं तो टाइटल दिया है input login form UI design, जो अभी आपको थोड़ी देर बताया था कि मैं login form क्रिएट करूंगा। एंड देन टाइटल के बाद लिंक करने के करते हैं style dot C S S, जो कि काम आती है styling for our markup. And then body की बात करते हैं। बॉडी में डिव ऑफ क्लास बॉक्स, जिसके अंदर मैं एक सिंपल हेडिंग रखूंगा जिसमें मैं कह रहा हूँ कि ये login form है। एंड देन इसके बाद मैं यहाँ पर एक फॉर्म क्रिएट करूँगा, फॉर्म जिसमें मैं दो चीज़ें मांगूंगा। तो बेसिकली पहले एक्शन कर देता हूँ नील, मतलब इसमें बैकएंड नहीं है। एंड देन मेथड रखा है गेट। गेट इसलिए रखा है कि जो आप इसे बैकएंड से क्रिएट कनेक्ट करते हो तो आपका जो डेटा है वो सिक्योरली जाएगा। अब बात करते हैं फॉर्म टैग में हम क्या रखेंगे। तो सबसे पहले user name and then password and तीर सा सबमिट। तो इस चीज़ को करने के लिए यहाँ पर मैंने div of class input box create किया है जिसमें बी कैपिटल है। एंड देन इसके अंदर मैं एक इनपुट ऑफ टेक्स्ट ले रहा हूँ जिसमें मैं नेम आईडी आप देख सकते हो जो आप बैकएंड भी क्रिएट कर रहे हो। बट अभी के लिए सीधा हम डिज़ाइनिंग पार्ट में जाएंगे। एंड देन आगे बात करते हैं लिंक, लिंक, लिंक नहीं लेबल। लेबल जो है फोर होगा यूज़र नेम। एंड देन यहाँ पर मैं यूज़र नेम दे देता हूँ। अब इस चीज़ को आपको करना है कॉपी, बिकॉज आपका पासवर्ड भी ऐसे ही होगा। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ पासवर्ड एंड देन इस चीज़ को कॉपी करो। कॉपी करने के बाद जस्ट यहाँ पेस्ट करो एंड देन पेस्ट। अब इसके बाद यहाँ पर आपने क्रिएट किया एक इनपुट जो कि होगा सबमिट टाइप का। इसमें आपने वैल्यू अभी कुछ दी नहीं है। अब सीधा इसे एक बार ओपन विद लाइव सर्वर कर लेते हैं। तो देखते हैं कि जितने भी हमने अब तक मार्कअप लिखी है, तो देखो कि यहाँ पर वैल्यू हमने कुछ नहीं दी थी, तो यहाँ पर ये बटन ऐसे ही आ रखा है। तो जो आप ये सबमिट टाइप को इसे यहीं कॉपी करोगे तो अब ये यहाँ रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो ये हमारा बेसिक login form था। देखो ऐसी ही वीडियो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे लाते रहता हूँ। आपको भी हमारे फैमिली का मेंबर बनना है, बिकॉज मैं ऐसे ही नोटिफिकेशन आपके बेल आइकन पे आएगी जैसे मैं वेब डेवलपमेंट रिलेटेड भेजता हूँ। तो इस वीडियो के नीचे लाइक कलर का बटन आ रहा होगा, जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे आपको लाइक बटन करना है। देन उसके साइड में एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आएगा, उसे सब्सक्राइब करोगे वहाँ पर बेल आइकन का बटन आएगा।
इससे हुआ क्या कि जब आप प्रेस कर दो कि आप हमारे फैमिली के मेंबर बन जाओगे, जितनी भी मैं कुछ भी नई टेक्नोलॉजी शेयर करता हूँ वो आपके पास सबसे पहले आएगी। अब सीधा वीडियो के टॉपिक पे चलते हैं। मार्कअप तो ये हमारी क्रिएट हो चुकी है, अब इसे स्टाइल करते हैं। स्टाइल करने के लिए सबसे पहले मैंने यूनिवर्सल सेलेक्टर लिया, जिसमें मैं कहता हूँ मार्जिन मीन्स बाहर से खिसकाव जीरो, पैडिंग मीन्स अंदर से खिसकाव जीरो, फॉन्ट फैमिली मीन्स लिखावट will be sans serif. जो आपको ये थोड़ा बहुत जल्दी लगे आप प्लीज़ मेरी दो चार वीडियो पीछे देखो, बिकॉज ये चीज़ हर वीडियो में कॉमन रहती है। और एक आखिरी देता हूँ, box sizing will be border box, mean जितनी आपने विड्थ एंड हाइट दे दी उससे ज़्यादा ओवरफ्लोट नहीं करेगा पैडिंग देने पे। अब ये चीज़ आपको थोड़ा फास्ट बता रहा हूँ बिकॉज कोडिंग थोड़ी ज़्यादा बड़ी है भाई, है ना। अब समझो यार, हर चीज़ें ऐसे एक्सप्लेन थोड़ी करी जाती है प्राइवेट में, ठीक है। अब यहाँ पर बॉडी में क्या चाहता हूँ, देखो अभी तो कुछ भी है नहीं, थोड़ा बहुत राइटिंग चेंज हुआ है। इसमें मैं एक बैकग्राउंड देता हूँ, बहुत सुंदर एक इमेज का देता हूँ, है ना। तो आप अपनी तरफ से कोई भी इमेज ऐड कर सकते हो, बट मेरी तरफ से ये पिक्सल से डाउनलोड करी हुई इमेज। अब देखो ये इसका रेजोल्यूशन ज़्यादा है और ये login form हमारा छोटा पड़ रहा है इसमें। तो अब क्या करेंगे इस चीज़ के लिए, यहाँ पर आपके पास एक सॉल्यूशन आता है, background size will be cover. Cover से होगा क्या कि ये पूरी इंटायर विड्थ ले लेगा जितनी है और ये बढ़िया दिखाई देगा। अब इसमें मैं चाहता हूँ कि ये चीज़ सेंटर में आए, तो इसके लिए तीन मैजिकल प्रॉपर्टी होती हैं, जिसमें display will be flex, align item will be center and justify content will be center. तो ये फ्लेक्स प्रॉपर्टी होती है जिसमें ये रो के हिसाब से ही इसे सेंटर कर देगा। बट अभी के लिए तो ये टॉप पे आया है भाई, ये सेंटर क्यों नहीं आया? तो इसके लिए आपको एक मिनिमम हाइट भी देनी पड़ती है जो कि होती है hundred B H, means view port height. जितनी हाइट इसे एक बार डिवाइस से मिल रही है वो पूरी इंटायर विड्थ ले लेगा और इसका सेंटर पॉइंट आ चुका है। इसमें आप इसकी विड्थ भी डिफाइन कर सकते हो, width will be hundred view port height, जो ये बाय डिफ़ॉल्ट खुद भी ले लेता है, तो मेंशन करो या ना करो कोई बात नहीं। अब सीधा बात करते हैं बॉक्स को स्टाइल करने के लिए। तो बॉक्स में क्या है, पोजीशन हम दे देते हैं relative, width will be 400 pixel, थोड़ा बड़ा रख रहे हैं। एंड देन बैकग्राउंड दिया है मैंने एक ब्लैक कलर जिसे मैं ज़ीरो से डिनोट किया है, एंड then सेवन सी, एक तरह की सिंपल शेड रखी है। अब मैं चाहता हूँ कि जितनी भी चीज़ें हों वो अच्छे से दिखाई दे, तो यहाँ पर मैंने पैडिंग दिया 40 पिक्सल। तो होगा क्या कि अब देख सकते हो मेरा login form कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि जो मेरे बॉक्स साइजिंग हो वो बॉर्डर बॉक्स मीन्स पैडिंग का कोई असर ना हो, वो खुद एडजस्ट हो जाए। तो इसे देने पे आप देख पाओगे थोड़े बहुत चेंजेस। अब इसके अंदर क्या चाहता हूँ, दूसरी चीज़ एक बॉक्स शेडो क्रिएट करूँ जिससे एक अच्छा इंटरनल रिफ्लेक्शन दिखाई दे। Zero from X axis, fifteen from Y axis and twenty five pixel का blur. And then R G B की बात करता हूँ तो zero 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 and zero point five.
सिंपल सा decent back shadow. And then इसके बाद मैं देता हूँ एक border radius will be ten pixel, means round corner हो इसके थोड़े बहुत, जिससे ये बढ़िया दिखाई दे। आप देख सकते हो ये लॉगिन ब्लैक में लिखा है, तो अब इसे स्टाइल करेंगे। तो बॉक्स के अंदर मैं इसे कॉपी करता हूँ एंड देन सीधा पेस्ट, इसके अंदर बॉक्स मीन्स एच टू। यहाँ पर मैं चाहता हूँ फॉन्ट साइज़ हो 35 पिक्सल, जो कि थोड़ा बड़ा है। एंड देन यहाँ पर मैंने दिया है colour will be white, means जो इसका कलर है वो वाइट हो। और font weight will be 500, means मैं इसे ना चाहता बोल्ड हो ना ज़्यादा नॉर्मल हो, एक डिसेंट हो। और टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म मतलब हर एक वर्ड जो इसका स्टार्टिंग का होगा वो कैपिटल होगा। हाँ जी, इन बातों को कहन दिया है। अब आगे बढ़ते हैं। अब मैं चाहता हूँ कि ये चीज़ सेंटर हो, तो यहाँ पर होता है एक text align will be centre, एक लाइन स्पेस ऐसे ही छूट गई, कोई मतलब नहीं बैठता। तो अब मैं चाहता हूँ इसके यहाँ पर एक थोड़ा सा स्पेस मेंटेन हो, तो उसे हम करेंगे with the help of margin bottom. देखो जो आपको वीडियो कैसे भी अच्छी लगती हो ना, प्लीज़ प्लीज़ भाई लाइक ज़रूर कर दिया करो भाई, मुझे पता चलता रहता है कि हाँ भाई आप देख रहे हो यार, थोड़ा दिल से कनेक्टेड रहता है। अब देखो थोड़ा बहुत आपको अच्छे से अभी दिख रहा होगा यू आई फॉर्म आधा क्रिएट हो चुका है। अब आधा कैसे क्रिएट हो रही है, और यहाँ पर मैं इनपुट बॉक्स आ चुका है एंड देन यहाँ पर मेरा है एक इनपुट बॉक्स का नाम की आईडी सॉरी क्लास, इस चीज़ को डॉट किया एंड देन ये क्लास पोजीशन दे दी मैंने रिलेटिव। एंड देन अब इसी क्लास को मदद से हम चीज़ें क्रिएट करेंगे। जो मेरी इनपुट बॉक्स की थी इसमें मैं करता हूँ पहला होगा इनपुट को स्टाइल, बिकॉज आप यहाँ देख सकते हो जो मेरा इनपुट बॉक्स है इसके अंदर मेरा इनपुट है एंड लेबल है। तो पहले इनपुट को स्टाइल करता हूँ। इनपुट में सबसे पहले मैं इसे विड्थ दे देता हूँ हंड्रेड परसेंट, मतलब जितनी इसे विड्थ मिल रही है कक्के तेरे को जो विड्थ मिल रही है सारी ले ले, है ना। एंड देन यहाँ पर मैं एक पैडिंग देता हूँ, कहता हूँ कि भाई ऊपर और नीचे से तो टेन पिक्सल की पैडिंग और साइड लेफ्ट एंड राइट से ज़ीरो, तो आप कुछ ऐसा देख सकते हो। देन एक simple margin from bottom will be thirty pixel, mean दोनों के बीच में कितना डिफरेंस हो आप देख सकते हो। अब डिफरेंस आ चुका है। अब मैं चाहता हूँ कि इनका बॉर्डर रेडियस हो एक सिंपल सा border radius will be sorry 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 border radius की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी बिकॉज इसे कमेंट करो एंड देन यहाँ पर आप लिखो background will be transparent. Transparent करने से होगा क्या, आप देख सकते हो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट आ रहा है हमारा बॉर्डर एंड आउटलाइन, तो उसे नन कर देते हैं, कोई बात नहीं। यहाँ पर मैंने लिखा border will be none, sorry border will be N O N E none and then outline will be none. अब होता क्या है कि आप देख सकते हो ये बिल्कुल ही प्लेन दिखाई दे रहा है, मतलब लिखा भी जा रहा है वो काले में है। तो पहले कलर कर देते हैं वाइट एंड मैं चाहता हूँ कि जो बॉर्डर है वो नन बना रहे बट बॉटम का मैं बॉर्डर चाहता हूँ, तो उसके लिए यहाँ पर देता हूँ वन पिक्सल सॉलिड वाइट। इससे होगा क्या कि नीचे एक सिंपल वाइट लाइन आ जाएगी, देख सकते हो आप। और जो वर्ड है वो ऐसे दिखाई दे रहा है थोड़ा बहुत, है ना, तो डिसेंट है। एंड then यहाँ पर मैं फॉन्ट साइज़ जो है वो रखता हूँ 18 पिक्सल। ये बहुत ही डिसेंट पिक्सल है, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। अब आगे बात करते हैं इसे और अच्छी तरह से स्टाइल करने के लिए। तो स्टाइल करने की बात ही कर रहे हैं तो अब स्टाइल करते हैं इनपुट टैग को। इनपुट टैग को स्टाइल करने के लिए इस चीज़ को कॉपी किया, कॉपी करने के बाद जस्ट पेस्ट एंड देन यहाँ पर आपने लिखा लेबल। लेबल में दो तीन चीज़ें कॉमन रहेंगी, बट सबसे पहले आपको दे देता हूँ ये पोजीशन इनपुट बॉक्स का। आप देखो राइट क्लिक करो, इंस्पेक्ट करोगे। इंस्पेक्ट करने के बाद एक सबसे मस्त गूगल की ये चीज़ है, मुझे लगा इंस्पेक्ट। आप देखो ये हमारा जो इनपुट बॉक्स है, इसके बॉडी के अंदर जो मेरा बॉक्स है, बॉक्स के अंदर जो मेरा फॉर्म है, फॉर्म के अंदर जो मेरा इनपुट बॉक्स है, तो इसे मैंने दे रखी है पोजीशन रिलेटिव। तो यू जब मैं ये चीज़ को मैं पोजीशन रिलेटिव एब्सोल्यूट दूंगा तो उसके हिसाब से डायमेंशन लेगा। तो समझ सकते हो जो आप थोड़ा पढ़ा हो, बट कोई बात नहीं भाई, देखो आप नए हो, ट्राई करो, हर चीज़ें मतलब एक बार में थोड़ी कोई बंदा सीख जाता है, ट्राई करते रहो, सीखोगे कभी ना कभी तो, है ना, ऐसे ही रहता भाई। अब सिंपल मैं चाहता हूँ जो इसका कलर है ना वो थोड़ा वाइट हो जाए, बिकॉज थोड़ा विजिबल हो ना भाई, कैसा दिखाई दे रहा है। अब मैं चाहता हूँ एक पैडिंग दूँ मैं, जो मैंने इनपुट बॉक्स में दी थी, जो मैंने दो तीन प्रॉपर्टी मैं यहाँ से ही उठा रहा हूँ, तो आप देख सकते हो कि ये ऐसा दिखाई दे रहा है। देन आगे मैं चाहता हूँ कि जो टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म हो, text transform will be capitalise each word, कि हर वर्ड एक कैपिटल हो मेरा। एंड देन इसके बाद मैं चाहता हूँ कि आप एक चीज़ देखो, एक चीज़ खुद नोटिस करोगे, ट्रांजिशन दे देता हूँ 0.5 सेकंड का, मीन्स कोई फीचर में मैं इसमें कुछ लगाने लग गया, यहाँ पर भी दे देता हूँ transition will be 0.5 second. Then एक बहुत ही कॉमन प्रॉपर्टी मैं यहाँ पर देता हूँ लेटर स्पेसिंग। लेटर स्पेसिंग होता है हर लेटर के बीच में कितना स्पेस हो, तो अभी वन पिक्सल रखा है, थोड़ा सा प्रीमियम दिखाई देता है ये चीज़। इस चीज़ को डबल करना एंड देन इसको मैंने दिया है लेवल में, है ना। अब इस चीज़ को मैं करता हूँ डबल एंड देन इसको अब मैं देता हूँ हेडिंग में, तो ये सब हो चुके हैं बिल्कुल मस्त। अब मैं क्या चाहता हूँ कि जब मैं इस पर इनपुट देखो, एक एक अनोइंग थिंग क्या है कि अब देखो मैं इनपुट टैग पे बहुत बार कर्सर दबाने के बाद आ रहा हूँ, तो ये बता क्या हो रहा है, लेबल पे पॉइंटर इवेंट है ना, मैंने नल नहीं किया, तो ये बार बार इसी वजह से अनोइंग दिखाई दे रहा है। तो अब देखो मैंने हटा दिया तो सीधा इनपुट टैग पे ही क्लिक हो रहा है पहला। तो ये था ये ट्रिक, ये इंपॉर्टेंट था पॉइंटर इवेंट। अब मैं चाहता हूँ कि जब मैं इस पर फोकस पे आऊँ, इनपुट बॉक्स फोकस मतलब होता है कि इनपुट टैग में कुछ लिखना चाहूँ तो ये जो लेबल है ये ऊपर की साइड आए, तो उसे करने के लिए, उस भाषा को लिखने के लिए, उस लिपि को लिखने के लिए भोजपुरी गाने में, भोजपुरी बाने में एक तरह से हमें लिपि लिखनी पड़ेगी कि शायर क्या कहते हैं, फोकस। जब ये चीज़ फोकस में आए देन हमारा जो लेबल है वो क्या हो, Top will be minus eighteen pixel, बहुत ही डिसेंट। अब देखो जैसे मैं ऐसे, और जब इस पर क्लिक किया ऊपर की साइड, लग रहा है नहीं लग रहा मस्त। 18 पिक्सल इसलिए लिया because my font size will be 18 pixel of input, ठीक है। आप थोड़ा बहुत ज़्यादा ले सकते थे, थोड़ा बहुत डिफरेंस लाना चाहते हो, मैं 20 पिक्सल रख देता हूँ, बहुत बहुत ज़्यादा है ना। अब इसके अंदर इसे थोड़ा स्टाइल करते हैं। Colour will be has zero three A nine F four, ये आ, मतलब एक कलर मैंने खुद रटा हुआ समथिंग है ना, तो इससे मैं थोड़ा नेचुरल जाता हूँ। अब ये इसे नियॉन कलर दिया है कि ये रात में चमके login form, अंधों को चमकाई दे, अंधों की बस्ती में नया आया है। फॉन्ट साइज will be मैं रखूँगा 15 पिक्सल, थोड़ा छोटा। एंड then text shadow, मतलब टेक्स्ट के पीछे थोड़ा बहुत shadow, zero from X axis, zero from Y axis, and then five pixel का एक simple blur. And then colour की बात करते हैं, अरे कलर ही नहीं आया रे अपन के इलाके में, अपन को ही नहीं पूछ रहे, तो ये सीधा चिपका देने का, ठीक है बीड़ू। अब थोड़ा एक और बार, एक और बार, एंड then टेन पिक्सल का ब्लर, एंड then यहाँ पर मैं दे देता हूँ वही कलर जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले दिया था। तो एक थोड़ा सा नियॉन ग्लो आप देख पा रहे हो, जो आप इसे कम देना चाहते हो तो आप प्लीज़ गो फॉर इट, यहाँ सेवन कर सकते हो, जो आपकी मन मर्जी हुई। अब देख सकते हो कि अब ये थोड़ा मतलब वैसा दिखाई दे रहा है जो हमारा आउटपुट का। अब सबमिट बटन को स्टाइल करते हैं। तो इस चीज़ को करने के लिए इस चीज़ को पहले कॉपी किया, बॉक्स को सीधा पेस्ट किया, एंड देन इसके अंदर मेरा एक इनपुट बॉक्स है जिसके अंदर मैं एक पर्टिकुलरली टाइप को सबमिट कर रहा हूँ, जो कि मेरा सबमिट बटन था, जो कि आपको मैं पहले दिखा चुका हूँ इसमें वैल्यू कैसे दी थी। इसके अंदर मैं चाहता हूँ कि जो पहले इसका जो कल, बैकग्राउंड कलर है वो हो जाए ट्रांसपेरेंट, या फिर आप नन भी कह सकते हो, मीन्स ऐसे दिखाई देगा। इसमें मैं पहले border and border will be none and then outline will be none. तो होगा क्या कि कोई बॉर्डर नहीं होगा ना कोई आउटलाइन होगा। अब मैं चाहता हूँ इसमें background will be has zero sorry zero three A nine F four, एक हर सका सा background colour, and then colour will be white. White करने के बाद अरे सीधा कलर ही ऐसा आ गया, चलो कोई नहीं, तो कलर वाइट आ चुका है, बट ये बटन बहुत ही एनोइंग दिख रहा है, है ना। अभी से स्टाइल करते हैं। पैडिंग दे देता हूँ ten pixel from top and bottom and twenty pixel from left and right. Obvious सी बात है भाई, इतनी चीज़ें करोगे तो आप जान ही जाते हो। प्लीज़ इसे लाइक कर दो वीडियो को भाई, ऐसे ही वीडियो लाते रहता हूँ, ठीक है। अब देखो थोड़ा बहुत लग रहा है, जो आपको अपनी बैक एंड मतलब फ्रंट एंड यहीं ख़त्म करनी है तो कर सकते हो, बट मैं चाहता हूँ कि थोड़ा इस सबमिट बटन को और स्टाइल करूँ, तो इसको मैं दे देता हूँ border radius will be five pixel, बहुत ही डिसेंट, ज़्यादा कुछ नहीं है, है ना, ज़्यादा कुछ नहीं किया मैंने इसमें। अब मैं चाहता हूँ कि जो login form है ना, जब मैं यूज़र इस पर क्लिक करे तो ये login form थोड़ा सा रेज दिखाई दे। तो उसको करने के लिए यहाँ पर इस चीज़ को कॉपी किया एंड then मैंने यहाँ लिखा होवर। होवर मतलब होता है जब मैं इस बॉक्स के ऊपर अपना कर्सर ले जाऊँ, तो आप समझ ही रहे होगे यार, आप समझ लो, है ना, समझने वाले समझ गए, है ना। अब वाई एक्सिस माइनस मैंने किया 20 पिक्सल का थोड़ा रेज हो, और यहाँ पर ट्रांजिशन देना ज़रूरी है ना तो वो बहुत ही बेकार दिखेगा। आपको मैं बताता हूँ इसका क्या मतलब था। अब देखो कि जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ ये थोड़ा ऊपर आ गया है ना। अब इसी चीज़ को स्मूथ दिखाने के लिए यहाँ पर ये देखो कि नॉर्मल पे ऐसे, और जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये कितना दिखाई, अच्छा दिखाई दे रहा है ना। एंड then अब आगे बात करते हैं, यहाँ पर सबमिट बटन पे आप थोड़ी बहुत डिज़ाइनिंग और कर सकते थे। मेरी तरफ से आप बॉर्डर रेडियस नहीं देते तो बहुत ही, तब भी डिसेंट ही दिखाई दे रहा था ये आपका login form. एंड then इस पर आप एक होवर क्लास भी ऐड कर सकते हो। आप कह रहे हो यार ऐसे कैसे कर रहे हो, है ना, तो भाई कर सकते हैं भाई, हमारी मर्जी है ना। यहाँ पर मैंने बैकग्राउंड दे दिया इसे let suppose white and then colour दिया मैंने इसे जो इसका था अंदर, है ना। तो अब देखो जब मैं इस पर ले जा रहा हूँ तो ये ऐसा आ रहा है, थोड़ा रूड है, तो इसके लिए मैं यहाँ पर कर देता हूँ ट्रांजिशन will be 0.5 second, जो कि बहुत ही जेन्युइन दिखेगा। आप जैसे आप सबमिट बटन पे जाते हो एंड then इसका थोड़ा फॉन्ट साइज इंक्रीज़ करता हूँ भाई, थोड़ा मेरे को छोटा लग रहा है, 20 पिक्सल रखता हूँ, है ना। बड़ा ही, अरे ये तो कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया भाई, है ना, 18 पिक्सल करते हैं, कोई बात नहीं, बहुत ही डिसेंट रखेंगे, है ना। Login form, अब ये सबमिट टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म कर देता हूँ, text transform will be capitalise each word and then हर एक वर्ड कैपिटल हो जाएगा इसके अंदर, आप देख पा रहे हो। And then border radius 5 pixel देना ही सही रहेगा मेरे हिसाब से। आप अपनी तरफ से कुछ चेंज और करना चाहते हो तो कर सकते हो, और सिंपल बॉक्स शेडो ऐड और करना चाहते हो तो मैं भी करना चाहूँगा। 0 from X axis and then 0 from Y axis, 10 pixel का simple blur. And R G B की बात करते हैं तो मैं दूंगा 0 0 0 0.3 समथिंग, है ना, तो, तो ज़्यादा मतलब नोटिस में ना आए। तो आप देख सकते हो ये हमारा पूरा login form क्रिएट हो चुका है। जो आपको इस वीडियो से कुछ भी इंस्पिरेशन मिलती हो वेब डेवलपमेंट रिलेटेड, या मोटिवेशन मिलती हो, या फिर कुछ भी लर्निंग पार्ट मिलता हो, then please like share and comment this video definitely भाई। ज़्यादा से ज़्यादा करो, अपने घर में जो भी कुत्ता हो, बिल्ली हो, दोस्त हो, सड़े हुए पड़ोसी हो, सबको दिखाओ, है ना। And that was pretty much in from my side and I was leaving. Thank you guys, thanks for watching this video.